नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ रही है भारत की रक्षा विभाग के लिए, भारत की डिफेंस इंडस्ट्री के लिए तो बहुत ही बड़ी खबर है। खबर क्या है, आइए विस्तार से बताता हूँ। दोस्तों, दरअसल खबर यह है कि भारत की डिफेंस इंडस्ट्री के लिए मिडिल ईस्ट से, यानी कि अरब देशों से पहली बार भारत के इतिहास में एक Defense डील हुई है, एक करार हुआ है भारत और सऊदी अरब के बीच में। करार इस चीज़ का है कि भारत से सऊदी अरब डिफेंस इक्विपमेंट खरीदेगा। इक्विपमेंट मीन्स जो गोला बारूद होता है। आपको बता दें कि यह भारत के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि भारत किसी अरब देश को डिफेंस का आइटम बेचने जा रहा है। इससे पहले यह कभी नहीं हुआ है। भारत ने सऊदी अरब के से पहले यूएई को थोड़ा बहुत सामान बेचा है, लेकिन और मिडिल ईस्ट में सऊदी अरब को कभी कुछ नहीं बेचा। अब बताते हैं कि पूरी न्यूज़ है क्या। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें कि भारत को सऊदी अरब से जो ऑर्डर मिला है वो 155 एमएम के तोप के गोले का ऑर्डर मिला है। 155 एमएम का तोप का गोले का जो ऑर्डर मिला है वो 225 मिलियन डॉलर का मिला हुआ है। 225 मिलियन डॉलर का मतलब रुपए में अगर इसको कन्वर्ट करें तो एक 1800 करोड़ रुपए होते हैं ये। आपको एक बात और बता दें, यह सिर्फ भारत की एक, एक तरफा खुशी की बात नहीं है, इससे दूसरी खुशी भारत को और बढ़ जाएगी जब ये, जब आपको ये पता लगेगा कि ये ऑर्डर पाकिस्तान को मिलना था। दरअसल सऊदी अरब इंपोर्ट करता है डिफेंस आइटम सबसे ज़्यादा दुनिया में, तो वो इसको इंपोर्ट करने के लिए अमेरिका और पाकिस्तान के ऊपर निर्भर रहता था। लेकिन ये ऑर्डर पहली बार इंडिया को मिला और ये ऑर्डर पाकिस्तान का कट हो गया है। तो पाकिस्तान का ये हुआ है नुकसान, ये उनकी डिफेंस इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय कर देगा अब, क्योंकि भारत से एक बार सामान लेने के बाद अब सऊदी अरब भारत पर निर्भरता उसकी बढ़ेगी और वो हमसे सामान अब खरीदेगा, क्योंकि हमारी कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के मुकाबले में बहुत बेहतर है। हमारी विश्वसनीयता है डिफेंस के मामलों में, क्योंकि अब हम कई देशों को अपने डिफेंस के आइटम बेच चुके हैं। इससे मेक इन इंडिया को बड़ा फ़ायदा मिल रहा है, क्योंकि ये जो भी चीज़ें बन रही हैं ये सारी मेक इन इंडिया के तहत ही हम बना रहे हैं। यह तोप के गोले जो 155 एमएम के हैं, ये सऊदी अरब से तो हमारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया, इसकी अब हम उनको डिलीवरी करेंगे। इससे पहले हमने 2017 से 2019 के बीच में सऊदी अरब के अल-, अ, स-, यूएई को हमने बेचा था चालीस हज़ार और पचास हज़ार की क्वांटिटी में, और इससे उसके अलावा हमने अर्मेनिया को भी बेचा है ये, जिससे हमने अच्छी खासी फॉरेन अर्निंग करी हुई है। तो दोस्तों, ये डिफेंस के क्षेत्र में भारत के बढ़ते हुए कदम है जो कि बहुत ही अच्छा है, और इससे हम समझ में आता है कि हमारा जो भविष्य है डिफेंस इंडस्ट्री का बहुत ही अच्छा है, क्योंकि अब हमारे कस्टमर्स बढ़ने लगे हैं। इसका मतलब कि हमारी अब विश्वसनीयता भी बढ़ रही है डिफेंस इक्विपमेंट को लेकर के, क्योंकि अभी तक हम कोई पहला कस्टमर ही सिर्फ नहीं देख रहे हैं, हमने पाकिस्तान जिसको सेल करता था उसका कस्टमर अपनी तरफ खींच लिया है। यह एक बड़ी बात है दोस्तों। इससे डेवलपमेंट और अगर कुछ आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो और लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।